हेलो फ्रेंड्स, तो देखिए आज हम लोग बनाने वाले हैं सिर्फ एक कप चावल और एक कप दाल में बहुत ही टेस्टी dhokle की recipe. तो देखिए एक बोल में मैंने एक कप चावल और एक कप चने की दाल जो है वो डाल दी है। अब इसको अच्छे से मैंने चार पांच पानी से वॉश कर लिया है। अब हम लोग इसमें ना छाछ डालेंगे, तो हम इसे छाछ से भिगाएंगे। अगर आपके पास नहीं है तो आप आधा दही और आधा पानी लेके उसे पतला करके और फिर भिगा दीजिए। तो हमें इतना इसमें छाछ डालनी है कि जो चावल और दाल है वो पूरे ऊपर से दिखने नहीं चाहिए, पूरे डूब जाने चाहिए। तो इतना डाल दीजिए। तो देखिए बिल्कुल अच्छे से डूब चुके हैं। तो बस अब हम इसमें एक चम्मच जो है वो चीनी भी डाल, डाल रहे हैं, तो इससे इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। तो बस इसे इस तरीके से भिगा दीजिए और उसके बाद फिर हम इसे ढक के रख देंगे भीगने के लिए। तो अभी ब-, समय हो रहा है दोपहर के बारह बज रहे हैं और मैं इसे शाम को बनाने वाली हूँ। तो अभी साढ़े पाँच बज रहे हैं शाम के और चावल और दाल बहुत अच्छे से भीग चुका है, आप देख सकते हैं। तो बस अब हमको इसको पीसना है, तो हम इसको मिक्सर के जार में डाल देंगे। यहाँ पे एक इंच अदरक का टुकड़ा है वो डाल दिया है और मिर्च डालेंगे इसमें हरी। अगर तीखी कम है तो ज़्यादा डाल दीजिए और अगर ज़्यादा तीखी मिर्च है तो दो ही लीजिए। तो मैंने दो तीखी मिर्च ली है। बस हम इन्हें पीस लेंगे अच्छे से। तो इन्हें पीस लीजिए, तो बिल्कुल बहुत ही ज़्यादा बारीक मत करिएगा। तो देखिए कुछ इस तरीके का इसका पेस्ट है। इसमें मैंने ज़रा भी पानी ऐड नहीं किया है। अगर आपको लगे कि गाढ़ा है तो थोड़ा सा पानी या छाछ आप ऐड कर सकते हैं। तो दो चुटकी जो है मैंने हल्दी ली है, बहुत ज़्यादा हल्दी ऐड मत कीजिएगा, नहीं तो टेस्ट जो है थोड़ा सा अलग आ जाता है। और यहाँ पे नमक स्वाद के अनुसार डाला है। एक बड़ा चम्मच इस पे तेल डाल दीजिए, तो उससे अच्छा मॉइस्चर बना रहेगा, हमारा dhokla सूखा सूखा नहीं लगेगा। तो बस अब इसको अच्छे से मिला लीजिए। तो अच्छे से इन्हें मिला लेना है हमें, जिससे सारा जो नमक है, हल्दी, तेल सब अच्छे से मिल जाए। अब हम इसे साइड में रखेंगे और हम इसे बनाने वाले हैं कटोरियों में, तो हम उसकी तैयारी करते हैं। तो देखिए यहाँ पे मैंने चार कटोरियाँ ली हुई हैं। तो अब हम इसे ना ग्रीस करेंगे, तो थोड़ा-थोड़ा सा तेल लगा के अच्छा सा इसे चिकना कर लेंगे, जिससे हमारा dhokla जो है बाद में अच्छे से निकल जाए। तो बस इस तरीके से थोड़ा-थोड़ा तेल लगा दीजिए और उसे अच्छे से फैला दीजिए चारों तरफ। तो बस इसी तरीके से हमें इन्हें फैला लेना है। तो बस मैंने चारों अच्छे से ग्रीस कर लिया। अब इन्हें साइड में, अ, रखना है, मतलब अब हमें इनमें ही अब पोर करना है, अ, हमारा जो मिक्सचर है। तो अभी मैंने इसमें क्या किया है कि एक वन टीस्पून जो है मैंने eno डाला है और अच्छे से इसे मैं फेंट रही हूँ। या आप एक पाउच जो eno का होता है ना वो आप पूरा डाल दीजिए। तो देखिए इसका मिक्सचर का जो कलर है वो थोड़ा चेंज हो गया और वो फ्लफ़ी हो गया है। अब हम क्या करेंगे कि हम इसमें कटोरी में उसे पोर करेंगे। तो बस हमें आधा आधा डालना है क्योंकि वो अभी फूलेगा।
अगर पूरा भर देंगे तो फिर वो ऊपर से गिरने लग जाएगा। तो आधा आधा ही भर दीजिए इसे और आधा भर के और फिर हमें इसे को स्टीम करने के लिए रखना है। तो देखिए हमने इसे अच्छे से भर दिया है आधा आधा। तो बस अब इसके बाद मैंने यहाँ पे एक स्टीमर लिया है। तो पानी गर्म हो चुका है, हम प्लेट डालेंगे और उसमें हम चारों कटोरियाँ रख देंगे। और कटोरियाँ रखने के बाद हम उसे कम से कम आठ से दस मिनट तक स्टीम होने देंगे। बाद में हम उसे चाकू से या किसी भी टूथपिक के सहायता से चेक करेंगे कि हमारा dhokla पका है या नहीं पका है। तो अभी हम इसे दस मिनट के लिए छोड़ देते हैं स्टीम होने के लिए और हम दस मिनट बाद चेक करेंगे। तो देखिए टेन मिनट्स हो गए हैं। बीच में मैंने एक बार चेक किया था पर तब उस समय ये नहीं हुआ था। तो अभी हम चेक करते हैं। तो बस अब देखिए मेरा जो नाइफ़ है वो बिल्कुल क्लीन निकला है। तो अभी ये हो चुका है, तब हम इसे बाहर निकाल देंगे और इन्हें थोड़ा ठंडा होने देंगे। तो मैं इन्हें बाहर निकाल लेती हूँ। तो देखिए कटोरियाँ मैंने बाहर निकाल दी थी और अब ये ठंडी भी हो चुकी हैं। तो इसने देखिए साइड भी छोड़ दिए हैं अच्छे से। तो बस इसी तरीके से इसे निकाल लीजिए या चाकू से जो है इनके साइड जो हैं वो थोड़े से अलग कर लीजिए और उसके बाद पलटिए तो बहुत ही ईज़िली ये निकल जाएंगे। तो देखिए इस तरीके से। तो बस हम चारों निकाल लेते हैं dhokle. और देखिए आप इसमें जो जालियाँ देख पा रहे होंगे ना, तो वो जो है वो स्पंज के वजह से हैं। तो आप देख सकते हैं कि कितना स्पंजी हमारा जो dhokla है वो बनके तैयार हुआ है। तो ये खाने में बहुत अच्छा लगता है। तो चलिए हम चारों इसे ऐसे तरीके से निकाल लेते हैं। तो अगर आप ऐसे खाना चाहें तो ऐसे भी खा लेंगे, खा सकते हैं इसे, लेकिन हम इसे ना थोड़ा फ्राई करेंगे। तो मैं अभी इन्हें पीसेस में नहीं कट कर रही हूँ, मैं इसे पूरा ही इसे फ्राई करूँगी। तो यहाँ पे पैन में मैंने दो चम्मच तेल डाले हैं, गरम कर दिया है। वन tea spoon jeera, one tea spoon Rai, एक पिंच जो है वो मैंने हींग डाली है, करी पत्ता डाल देंगे धो के और हरी मिर्च डाल देंगे लंबा लंबा काट के बीच में से। और उसके बाद हम थोड़ा सा वन टेबल स्पून जो है वो उसमें हम तिल, वाइट तिल जो है वो ऐड करेंगे। तो वाइट तिल से dhokle में स्वाद बहुत अच्छा आता है, तो इसे ज़रूर डालें। और ज़रा सा बस इसको इस तरीके से चलाने के बाद हम इसके ऊपर अपने जो dhokle हैं वो हम इसमें रख देंगे। तो इस तरीके से इसे रख दीजिए, अरेंज कर दीजिए चारों को। और जब तक इसमें नीचे अच्छा सा कलर आ जाए तब तक इसे हम थोड़ा सा पका लेंगे। तो नीचे से क्रिस्पी हो जाए तो गैस की फ्लेम जो है वो आप लो कर दीजिए और इसे धीरे धीरे पकने दीजिए। एक साइड से जब हो जाए थोड़ा तो देखिए हल्का हल्का सा इसमें कलर चेंज हुआ है। तो बस अब हम इसे पलट देंगे और हम दूसरे साइड से भी इसका कलर चेंज होने तक थोड़ा सा इसे फ्राई कर लेंगे।
तो बस इसी तरीके से पलट दीजिए और दूसरे साइड से भी इनमें कलर आने दीजिए। तो बस हम अभी इसको छोड़ देंगे इसी तरीके से। तो अब देखिए यहाँ पे दूसरे साइड से भी इसमें बहुत अच्छा कलर आ गया है। थोड़ा सा ऊपर धनिया पत्ती से मैंने इसको गार्निश कर दिया है। तो बहुत अच्छा बन के तैयार हुआ है। चलिए इसे प्लेट में निकाल लेते हैं। तो आप देख सकते हैं कि हमारा dhokla बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट बन के तैयार हुआ है और जितना ये देखने में अच्छा लग रहा है उतना ही ज़्यादा ये खाने में भी अच्छा है। तो एक बार इसे ट्राई ज़रूर कीजिएगा और मुझे ज़रूर बताइएगा कि आपको रेसिपीज़ कैसी लग रही हैं। अगर अच्छी लगती हैं तो प्लीज़ उसे लाइक शेयर ज़रूर किया कीजिए। Bye bye.